नमस्ते दोस्तों मेरा नाम महेश है और आज मैं आपको अपने होबिस के बारे में बताऊंगा जिसमें मेरे स्टाम्स, कॉइन्स और इंडिन करंसी नोट्स के कलेक्शन है ज्यों करेंट जो मुझे पर्स्नललाइफ में या वे irm ये जानते हैं उनको पता है कि मैं बच्पन से ही कलेक्शन का बहुत रहा है मुझे और मैं बच्पन से ही कोइन करता था और स्टैम्स कोलेक्शन बात में मेरी जो hobbies थी वो currency notes में भी गई और फिर मैं गानों का भी collection बहुत अच्छी collection और movies का भी बहुत अच्छी collection रखता हूँ तो start करते हैं मेरे पहले collection को जो कि 1995 में मैंने start की थी जब मैं class 8 में था तो उसमें मैं ये जो notebook है उसमें मैं stamp collection करता था और उसमें मैं coins भी रखता था तो अभी मैं फिलाल इस notebook में कुछ भी नहीं है क्योंकि मैंने सारे stamps को एक अच्छी सी diary में मैं या album में मैं shift कर रहा हूँ तो पहले मैं ये एक नॉमल सी notebook में लेकि बहुत ही अच्छी तरगी से मैं मैंने stamps को यहां पर अदेशिव से चिपका कर और उसके बारे में उसका description भी मैं लिख के रखता था और चाहा जहां possible था मैं कॉइंस भी ऐसे चिपका के रखता था यहां पे मैं plastic का cutting यहां पे मैं paste कर देता था और यहां उपर से मैं coins रखा करता था आप देखते हैं यहां पे यूसे का कोईन था और बहुत सारे stamps तो ऐसे चिपके हुए थे कि मैं इनको जब transfer कर रहा था तो मैं यह पेज को ही काटन करना पड़ा ताकि मैं stamps को damage न कर दूँ यह बहुत ही तरदर के stamps थे और बहुत ही अच्छे से मैंने इनको सजा की भी रखा था यहां पे देखते हैं यह होंग कोंग के stamps से यहां पर एक तो तीन चार पाच छे साथ आठ नाव तस ग्यारह बारह stamps से मेरे वैसे यहां पर दो यहां पर तीन ऐसे कर कर के मैंने बहुत ही अच्छी तरह कि इस तरह के से अरेंज करके रखा था और यह मेरे मेरे के लिए बहुत ही valuable है बहुत ही valuable है इसलिए मैं इनको अभी भी संजो के रखा हूँ और शायद यह मैं हमेशा ही अपने पास में रखोंगा हाला कि pages फट चुके हैं क्योंकि मैंने stamps से बाहर निकाल निकाला है तो मैं आपको अभी albums में कैसे दिखते हैं यहां पर बहुत ही बड़ा सा stamp था जो की चार stamps एक साथ में थे वो मैं आपको दिखाऊंगा जब मैं आपको एक अपने stamp collection का टोर करा रहा हूँगा अपने album में तो यह रहा मेरा पूराना album और अब यहां पर मैं अपने नए albums में सब अपने collection को shift कर रहा हूँ यह मेरा stamp album है जो कि अभी मैं बना रहा हूँ यह coins collection का album है जिसमें मेरे foreign currency coins रखे हैं फिर मैंने एक और coin album रखा है जिसमें सिर्फ Indian coins है क्योंकि pre-independence और post-independence coins हैं यहां पर मेरे पास में almost 18 तरीके का 10 रुपे का coin है अलग बग 54 टाइपस और 5 रुपीस coins हैं बहुत ही rare coins भी मेरे पास में हैं और एक रुपे के coins दो रुपे के coin इनका details मैं आपको तब दूंगा जब मैं अलग video बनाओंगा coins के बारे में और एक specific denomination के बारे में जब video बना रहा हूंगा यहां पर मैं अपने currency notes को collect कर रहा हूं इस album में सिर्फ currency notes हैं पुराने नए और कुछ तो बहुत ही पुराने जैसे ही 100 रुपे का note तो इसके बारे में भी मैं आपको एक video बनाओंगा जिसमें मैं आपको अपने currency notes, Indian currency notes और कुछ foreign currency notes के collection के बारे में बताओंगा और यह है एक बहुत ही special coin जो मेरे collection में है यह स्री जगनात पूरी का coin है और यह शायद 10,000 रुपे का एक coin और 10,000 रुपे का एक coin है दो coins है इसमें UNC जो कि uncirculated coins है तो इन coins और मेरे सारे collection के बारे में मैं आपको अलग अलग videos में बताओंगा झालग झालग